जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं एक बार फिर से बिहार की तरफ। फिर से वही मांग, बिहार में Domicile निति लागू की जाए और बिहार का खुद का जो टीईटी एग्जाम है, बीटेट एग्जाम, उसको कंप्लीट करवाया जाए। बिहार में 2017 के बाद टीईटी एग्जाम नहीं हुए हैं। इस चीज की मांग हमने लगातार टीआरई 1 के दौरान किया था। उस समय बहुत सारे छात्रों ने सपोर्ट भी किया, लेकिन सरकार इस बात से मुकर गई और आयोग और शिक्षा विभाग इस बात से मुकर गया कि जब सीटेट एग्जाम हो ही रहा है तो Bihar TET कराने की क्या फिजूल खर्ची करने की क्या जरूरत। ये बहुत सारे छात्र ने इसका जो है सपोर्ट किया कि नहीं होना चाहिए। अब देखिए इसके पीछे क्या कारण था उसका आवाज उठाने का। देखिए कारण ये था कि आज झारखंड में टीईटी हो रहा है, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, है ना, मध्य प्रदेश, बिहार के अलावा छोड़कर सभी राज्य जो है अपना टीईटी एग्जाम ले रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पर जो है जो धांधली की प्रक्रियाएं हैं वो देखिएगा तो सीटेट में काफी ज्यादा हुआ है। अभी सारण डिस्ट्रिक्ट का 41 छात्रों का सिलेक्शन रिजेक्शन में बदलने वाला है, क्योंकि वहां पे मेंशन किया गया था कि सीटेट एग्जाम में अगर 60% नहीं है अन्य राज्य के छात्रों का तो उनको यहां से बाहर किया जाएगा। और ऐसे बहुत सारे छात्र हैं। देखिए मैं आपको फिर से कह देना चाहता हूं कि जिन छात्रों का बिहार में शिक्षक बहाली को लेकर शिक्षक पात्रता सीटेट में 60% मार्क्स नहीं है या उससे अधिक नहीं है तो आप बिल्कुल आवेदन मत कीजिएगा। एग्जाम अगर दे दिए हैं तो काउंसलिंग में मत जाइएगा, क्योंकि बाद में आपको फिर बाहर किया जाएगा। और ऐसी परिस्थिति में देखिएगा तो लगभग 10 से 14-15 हजार सीट अभी तक लगभग खाली हो चुके हैं। अभी हर एक अगर जिले से बात कीजिएगा तो 300 से लेकर 500 तक का जो संख्या है शिक्षकों का वो बाहर किया जा रहा है, और वो सभी अन्य राज्य के छात्र हैं जिनका 60% नहीं है। तो क्यों ना बिहार में टीईटी करवाया जाए कक्षा 1 से लेकर 8 तक के लिए। अगर बिहार के छात्र उसमें ज्यादा मौका मिलेगा, उस एक तो पहली चीज, और वही छात्र एलिजिबल हो पाएंगे जिनके पास Bihar TET में 60% से ऊपर स्कोर होगा। तो Bihar TET का होना बहुत जरूरी है। अब झारखंड आखिर क्यों करा रहा है? देखिए उसके पीछे एक मंशा है। झारखंड टीईटी, उत्तर प्रदेश टीईटी, मध्य प्रदेश टीईटी या हिमाचल प्रदेश का टीईटी, ये क्यों करवा रहे हैं लोग? इसके पीछे एक ही कारण है कि ज्यादा से ज्यादा अपने राज्य के छात्रों को यह मौका दिया जाए, पहला कारण। दूसरा कारण, उसमें आरक्षण नीति के भी लेकर यहाँ पे चर्चाएं होती हैं कि जो भी अन्य राज्य के छात्र हैं उनको 10% ही आरक्षण मिले, जो कि यूआर कैटेगरी के सीटों पे वो फाइट कर सके। लेकिन बिहार में ऐसा नहीं है। बिहार में तो उन सभी सीटों पर यहाँ पे मौका मिल रहा है।
जहां पर अन्य राज्य के छात्र आकर जनरल कैटेगरी में फाइट करते हैं। लेकिन यहां पे अगर देखा जाए तो बिहार में टीईटी हो ही नहीं रहा कि ज्यादा से ज्यादा बिहार के छात्रों को यहां पर मौका मिल सके और उनका सिलेक्शन ज्यादा हो सके। अन्य राज्य के छात्रों के ऊपर ज्यादा फोकस किया गया टीआरई वन और टीआरई टू के दौरान, उनका सिलेक्शन भी हुआ। लेकिन अब शिक्षा विभाग जब जांच की प्रक्रिया शुरू कर चुकी है तो सबसे ज्यादा सवाल उठ रहा है माननीय अतुल प्रसाद जी पर और हमारे जो कि अभी एसीएस थे पाठक जी, उनके ऊपर। ये सवाल सबसे ज्यादा क्यों उठ रहा है? क्योंकि इन्हीं के समय काल के दौरान जो है ऐसे शिक्षकों का सिलेक्शन लिया गया जिनका कि सीटेट में 60 परसेंट से ऊपर स्कोर था ही नहीं, और वो यहाँ पर सिलेक्शन लेकर अपना ज्वाइनिंग भी कर लिए थे, कई महीनों से वो वेतन भी उठा रहे हैं। तो अब क्या करना चाहिए, अब क्या करना चाहिए? क्योंकि ये दो महानवी जो हैं यहाँ पर ये सारी चीजें तो करके चले गए, लेकिन इन्होंने जांच की प्रक्रिया शुरू नहीं की। अब शिक्षा विभाग इसकी जांच की प्रक्रिया कर रहा है, तो हर एक जिला से देखिएगा तो 300 से 400 सीटों की संख्या ऐसी निकल रही है या 500 तक भी सीटों की संख्या निकली है, जो कि सीटेट में 60 परसेंट ना होने की वजह से वैसे लोगों को बाहर किया जा रहा है। तो क्या हमें Bihar TET नहीं करवाना चाहिए? पहला चीज यहां पर देखिए, मैं इसको करवाने के पक्ष में इसीलिए हूं कि बिहार के छात्रों को सबसे ज्यादा मौका मिले, जहां पर उन सीटों पर अन्य राज्य के छात्रों को मौका मिला और वो फर्जीवाड़ा यहाँ पे करके घुस के नौकरी लेकर बैठे हुए थे। देखिए, मैं सभी छात्रों को जो अन्य राज्य से उनको नहीं कह रहा हूं, लेकिन उनको तो कहना पड़ेगा ना जो जानते हुए, क्योंकि मैंने कई एक वीडियो बनाए थे उस दौरान बिहार टीआरई वन और टीआरई टू के दौरान, और उस समय ये चीजें बोला था मैंने कि जिन छात्रों का सीटेट में 60 परसेंट से ऊपर नहीं है वो फॉर्म ना भरें, और उन्होंने फॉर्म भरा। और आज देखिए, वही आप वीडियो उठा के देख सकते हैं पुराना हमारा, आज वही छात्र यहाँ पे देखिएगा तो सिलेक्शन से बाहर हो रहे हैं, रिजेक्शन से बाहर हो रहे हैं। तो उन्होंने एक तरह से तो फर्जीवाड़ा ही किया, जानने के बावजूद भी उन्होंने आवेदन किया। अब वो किसका मेरिट मार गए? तो बिहार के छात्रों का। अगर बिहार में टीईटी एग्जाम हुआ रहता तो Bihar TET के छात्र अगर एलिजिबल होते तो वो यहाँ पर आवेदन करते। हाँ, अगर वो फर्जीवाड़ा करते तो वो यहाँ से या तो बैन होते और या तो यहाँ तो या तो उनको बाहर किया जाता। तो कम से कम बिहार के छात्रों को तो मौका मिलता ज्यादा ज्यादा। तो Bihar TET का होना इसलिए जरूरी है, लेकिन सरकार इसके ऊपर कभी तैयार नहीं हुई। इससे पहले भी मैंने कई एक वीडियो बनाए थे जहां पर इन सभी चीजों को रखा था कि Bihar TET होना चाहिए, बहुत सारे वीडियो बनाकर आवाज उठाया था। लेकिन सरकार इसके ऊपर क्या पक्ष रखती है कि जब सीटीईटी हो ही रहा है तो दोबारा हम लोग बीटेट करके खर्चा क्यों बढ़ाएं बिहार सरकार का। ये बातें निकल कर आई थी, जबकि 2017 में इन्होंने Bihar TET लिया था और लेना जरूरी है क्योंकि अन्य राज्यों में अगर आप देखेंगे तो वो खुद का टीईटी एग्जाम ले रहे हैं, जैसे झारखंड टीईटी हो रहा है, दिल्ली टीईटी हो रहा है, B S D T S P D triple S B करके। फिर अगर आप देखिएगा वहां पर तो मध्य प्रदेश में टीईटी हो रहे हैं, उत्तर प्रदेश का टीईटी हो, हिमाचल प्रदेश का टीईटी, तो कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां के छात्रों को ज्यादा से ज्यादा वो सेलेक्ट कर सके, इसलिए वो करवा रहे हैं। फिर बात आ जाती है Domicile के ऊपर। Domicile नीति लागू करने की मांग छात्र क्यों उठा रहे हैं? मौका मिले बिहार के छात्रों को। अन्य राज्य के छात्र आ रहे हैं, फर्जी सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, फर्जी डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं, जो कि अन्य राज्य के होने के बावजूद भी वो बिहार का बता रहे हैं, निवास प्रमाण पत्र गलत बनवा ले रहे हैं फर्जी वाले तरीके से, जमीन दिखा दिखाकर। और इसमें क्या हो रहा है कि अन्य राज्य के छात्रों को फायदा हो जा रहा है और बिहार के छात्रों को इसका बेनिफिट ही नहीं मिल रहा है। मतलब कि जहां जनरल कैटेगरी के सीट पर आपको सिर्फ 10% चांस मिलना चाहिए था या 15% चांस मिलना चाहिए था, आपको 100% मिल रहा था, जिसकी वजह से टीआरई 1 और टीआरई 2 में ज्यादा छात्र आए अन्य राज्य से और वह बाहर भी हो रहे हैं जो कि फेक डॉक्यूमेंट लगाए। लेकिन हाँ, जो जेन्युइन स्टूडेंट है मैं उनको कभी नहीं बोलूंगा कि आप गलत हैं, आपका बिल्कुल सिलेक्शन सही है, यहाँ पर आप अपने काबिलियत पे, अपनी एलिजिबिलिटी पे आए हैं यहाँ पर, तो आपका स्वागत है भाई, आइए आप किसी भी राज्य से। लेकिन जब बिहार के छात्र आपके राज्यों में जाते हैं, चाहे उत्तर प्रदेश, झारखंड हो या फिर वेस्ट बंगाल हो या मध्य प्रदेश हो, तो उनको भी तो वहां पर 100% सीट पर फाइट करने का मौका दिया जाए। लेकिन वहां पे जाते ही 10% आरक्षण नीति लागू लगा दिया जाता है कि 10 ही परसेंट सीट पर आप यहाँ पर फाइट कर सकते हैं। तो ऐसा दोहरा नीति बिहार के छात्रों के साथ हो रहा है और बिहार सरकार को, बिहार के शिक्षा विभाग को इसके ऊपर विचार करना चाहिए, Domicile नीति लागू करना चाहिए और Bihar TET भी एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट कराना चाहिए। इन्हीं सभी चीजों को लेकर ये लिस्ट जारी किया गया है, जहां पर आप लोग सभी चेक भी कर सकते हैं और एक लाइन से चेक कीजिएगा तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर पता है क्या कि ये सभी के सभी जो है उत्तर प्रदेश से हैं। अच्छा, हो सकता है कि अन्य राज्य के छात्र हैं, अन्य राज्य के छात्र आ रहे हैं, तो भाई यहाँ पे झारखंड और वेस्ट बंगाल से भी तो छात्र हो सकते थे या फिर मध्य प्रदेश के भी तो छात्र हो सकते थे जिनका कि सिलेक्शन हुआ रहा था और वो 60% से कम मार्क्स वाले अपना मार्कशीट लगाते। लेकिन आखिर उत्तर प्रदेश का ही छात्र यहाँ देखिएगा तो क्यों सिर्फ उत्तर प्रदेश? ये टोटल 41 ऐसे छात्रों का संख्या है जो कि उत्तर प्रदेश के हैं ये लोग, और 60% से कम होने के मार्क्स होने की वजह से भी <clears throat> इन्होंने आवेदन किया है। क्लास 1 टू 5, क्लास 6 टू 8 में इनका सिलेक्शन हुआ है टीआरई 1 और टीआरई 2 के दौरान। तो ये इसका जो मतलब अगर देखा जाए तो ये करने का जो सौभाग्य प्राप्त, जो जिनके चलते ये सौभाग्य उनको प्राप्त हुआ है वो कौन है? तो एक तो अतुल प्रसाद सर हैं और एक के के पाठक सर हैं। ये आरोप नहीं लगा रहे, आप लोगों ने उसी समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अच्छे से करवाया होता रिजल्ट के पहले, और ऐसे लोगों को वहीं से बाहर कर दिया गया होता तो शायद आज इतने छात्रों का सिलेक्शन होने के बाद इनका रिजेक्शन नहीं होता, ये पहले ही बाहर रहते और इनकी जगह पे बिहार के छात्रों को ज्यादा से ज्यादा मौका मिला रहता। आप देखिएगा यहाँ पर स्थानीय पर भारी पड़े परदेसी, ये क्यों भारी पड़ रहे हैं? आप देख रहे हैं कि 1135 पर जो है 240 से बिहार के राज्य की सिलेक्शन हुआ है। कारण है इसके पीछे ये, ये देख सकते हैं आप लोग। और ये 60% से कम मार्क्स लाकर, जबकि एलिजिबिलिटी ना होते हुए भी ये छात्र यहाँ पर शामिल हुए हैं। और ये बिहार के छात्रों का सिर्फ एक जिला का मैं आपको दिखला रहा हूं, आपको मैंने पिछले कई एक वीडियो दिखलाए हैं जिन वीडियो में उत्तर प्रदेश के छात्रों का रिजेक्शन किया गया है। तो अब इनको बाहर करने से क्या फायदा जब वो सीट खाली ही रह गया। तो इस चीज को टीआरई 4 में ना दोहराया जाए, इसका ध्यान रखा जाए। और टीआरई 4 के दौरान अन्य राज्य के जो छात्र हैं इन सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को समझे और फिर यहाँ पर एग्जाम दे या सिलेक्शन हो रहा है तो ज्वाइनिंग करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। पर सरकार से, आयोग से लगातार ये मांग रहेगी कि आप Domicile निति लागू करें और Bihar TET जरूर लें। जय हिंद।